दोस्तो आज मैं अपनी पती की काली सचाही काली करतूत दोस्तो में बताने जार ही हूँ मेरा पती पांच-छे दिन से मुझे छोर के भाग गया है जहां तक मेरी बेटी को लेके भी वो भाग गया है और दोस्तो एक ले लड़की के चक्कर में दोस्तो मेरा घर हो गया है दोस दोस्तों कभी वो ऐसा नहीं करते थे, जब से मेरी बेटी हुई है, तब से दोस्तों मुझे ना पसंद करने लगे, लराई जगरा घर में चलने लगा, और दोस्तों मेरा कान का भी दोस्तों नहीं है, कान का भी उन्होंने बेच दिया है, और आज तक दोस्तों मुझे एक सार को यूटूब फैमिली है जब तक आप लोगों से क्या चुपाना जब तक हम आप लोगों को बताएंगे नहीं दोस्तों ताप लोग समझेंगे कैसे जैसे कि दोस्तों हर औरत हर औरत दुख में रह सकती है नमक रोटी खा सकती है लेकिन अपनी पती को नहीं बाट सकती है मोर आया है, नहीं कर सकती हूं, और दोस्तों, वही हाल हो रहा है, है मालती चोहान मालती चोहान और विश्णु राज भाया वाला यही हाल हो रहा है यही राधिका आई थी उसकी जिंदगी में एक लड़की बनके और इस दुन्या में मालती चोहान रही रही और विश्णु भाया है जेल में वही हाल दोस्तों मेरा भी होने वाला है वही मेरी लाइफ में दोस्तों पता नहीं दोस्तों मैंने क्या गलती करी थी जो मेरे लाइफ में दोस्तों इस तरह की बात हुई है समझ में नहीं आ रहा है दोस्तों जो चार-पांत दिन से छे दिन से घर से वह भाग गए हैं बेटी लोग को भी भाग गए हैं कान का मेरा बेच लिए हैं और कभी आज तक दोस्तों मेरी एक सारी नहीं दिये हैं और मैं कुछ बहीं नहीं मानती हूँ और मेरे दोस्तों मै इतने अच्छे नहीं है जो हजार पांचरु रुपे मुझे दे देई जो एक लड़ीच के चकर में लड़की के चकर में पता नहीं दोस्तों पहले ऐसे कभी ने करते थे जब से मेरी बेटी बुचिया हुए तब से यह इतना परियसान कर रहे हैं अब मैं उनको पसंद नहीं आ रहे हूं इसलिए अब समझ में नहीं आ रहा है और दोस्तों इसके बारे में भी मैं अभी आप आप लोगों को बताओंगी वी-डियो में आप लोग में नाम बात है उनका चैनल का मैं अभी नाम बताती हूं खुशी मौज मस्ती है मस्ती है खुशी मस्ती ऑफिश्यल यानि मतलब खुशी तेजु भया जो है उनकी जानी पहचानी चेहरा है उनका बहुत बड़े यूटूबर है लेकिन दोस्तों इस तरह की लाइक में दोस्तों समझ सकती है और मजाक उड़ाने वाले लोग को दोस्तों तो बहुत मजाक उड़ाएंगे लेकिन आप लोग से दीदी हम रुकेस्ट करते हैं जुपिली आप लोग इस तरह की बात बिचार मत डालिए क्योंकि पैसे आप कमा सकते हैं लेकिन परतिष्टा अगर एक बार खो किसी भी कीमत पे नहीं आ सकता है तो इसलिए दोस्तों मैं साम को बनाती हूं अभी मैं इस तमें अभी सारे बार एक वज़रे हैं मैं यह वीडियो भी बना रही हूं तो मैं आप लोग से जुकिस्ट करती हूं जो सब आप लोग कॉमेंट में खुसी दीदी को हसला का बीच में आई अमालती चोहन बैचारी इस दुनिया में नहीं रही सब देख रहे हैं हाहकार मचा है लेकिन दोस्तों कुकूर बिलाई सबको कोई फ़रक नहीं है और एक कुटिया और फिर से दुवारा भोगने लगी है उसके लिए दोस्तों मैं साम को वीडियो बनाती हू लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए समझाए उनको हसला दिये देखे दोस्तों यह राम मंदिर का है और मैं यहां से सर्च मारी हूँ अपने मोबाइल में तो आयोध्या और नक्नो दिल्ली से जहां से मैं रहती हूँ 1151 किलोमीटर दूर पर रहे दोस्तों और मीनी का किराया है सारे 13,000 सिर्फ जाने का आने का सारे 13,000 तो 27,000 यहीं हो गया और दोस्तों मेरी बेटी भी छोटी है और उसमें दोस्तों तीन से चार जने बैट के जा सकते हैं और दोस्तों ठंड काफी है मुझे नहीं लगता है जो मेरे भाग्य में ऐसा लिखा है जो मैं राम मंदिर मैं कऱंगें जा पाऊँ और धर्दी पे जमीन पे मैं पाऊँ रख सकें अभी मेरी किसमत में दोस्तों नहीं है कोशिस कर रहे हैं दोस्तों अगर जब जाने का होगा अगर घड़ी आ जाती है तो दोस्तों जानते हैं को इन ही रोक पाते लेकिन नहीं लग रहा है और दोस्तों जो यूटूब पे आज काफी दिनों से तहालका जो मचाई थी सबको धमकी दे रही थी गाली गलौज दे रही थी सबको सराप बिनाज कर रही थी उनके चैनल पे आ गया है दोस्तों इस्टाइक आप बताएंगे जो आपको कैसे पता ह है और आप लोग मानिये और नो कोई बात नहीं तो फईस चट पी दोस्तों देखियो कितना है द्रूंन और दोस्तों अभी दोस्तों σोच रहें सारे बारा मजें से जाए से